साथिवाज दो बड़े विशेश इशू के साथ हम आपके वी चुपस्तित हुए हैं सर पर्थम तो कॉंग्रेस परिवार के लिए एक खुशी की बात है कि दिल्ली छावनी से हमारे एक निरोराचित कॉंग्रेस के पुराने साथी हाला कि 2015 में आम आदमी पार्टी के सिंबल से चुनाव लड़े और पार्सत चुन करके आए पिछले चुनाव में हमारे कॉंग्रेस के विधायक के प्रत्यासी रहे भाई संदीब जी के विधान सवा छेत्र के अंतरगत इस चावनी से हमारे तीन साथी निर्वाचित हैं हमारे कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता चावनी से आदनिये विमिल चौधरी जी भी मंचपर उपस्तित हैं हमारे कईपूर्व विधायक साथी आदनिये जैकिशन जी उपाध्यक्ष अली एमज जी अमरीस गौतम जी यह भी मारे वी चौपस्तित हैं यह मुझे बताते हुए हर सो रहा है किसी नंद किसोर बैनिवाल जी आज दिल्ली परदेश कॉंग्रेस कमेटी में आदनिये राहुल जी और सौनिया जी में अपनी आस्था जटाते हुए इस कॉंग्रेस परिवार के साथ जुड़ रहे हैं तो पहली यह सूचन मैं तमाम साथियों को देना चाहता हूँ और इनका मैं आभिंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ और इनके साथ मैं भाई संदीब जी का विमल जी का भी आभार वेक करता हूँ और मैं इनको कॉंग्रेस का जो सिंबल है इस सिंबल के द्वारा अपने इस परिवार में सामिल करता हूँ आपका स्वा करता हूँ आप पादाओ खूच्छू आपका सामिल के एिजर यादा आपका से सिंबल तर्वार इस सिंबल और आपका सांदा के एंध आपका साथ लिए ये इजिए पूंग हुआ्च्छू इए अपका सकतरा हूँ आपका स्टी हारा हूँ साथियों मैं उमिद करता हूँ कि भाई हमारे नौजवान किस और बैनिवाल जी कॉंग्रेस परिवार इसा दूते वे कॉंग्रेस कीदि हो कॉंग्रेस को घर तक पर चार प्रशार लिए अपना सहिस्क पान करें इसे नियुद कि दुसरी विशह पिंहा हूं जो बदा कंभीर विशह है बेनिवाल जी को बुलवाने से पहले मैं वो विसे तमाम दिल्ली वासियों के सामने आपके द्वारा रखना जाता हूँ साथियों ये विसे उन गरीब परिवारों से जुड़ा हुआ विसे है उन लगख 40-50 सालों से इस्ट लक्ष्मी मार्कीट में अपना आस्या अब आकर के रहते थे और उन साथियों का अवेदन हमें मिला है जिसमें उन्होंने अपनी पीडा जाहिर की है और कई दिनों समाजार पत्रों के मध्यों से आनकारियां घगर पहुंच भी रही हैं यह विसे ऐसा है जहां गरीब तबका वहां रहते हुए तमाम उन जुरुतों को आसपास के लोग की सेवां को जहां प्रति दिन इनकी सेवां की आँए रहता है वहां के आसपास के लोग को भी रहती रही है और उनकी सेवां की पिछले 40-45 सालों से वहां कर रहे हैं जो तात्पर है साथियों इस लक्ष्मी मार्कीट में जो लगवार साथ परिवार वहां रहा करते थे पिछले 40-45 वर्सों से उन परिवारों पर यका यक एक दिन कि के आदे सनुसार वहां पर उनके मकानों को धोस्त कर दिया जाता है यानि कि वहां पर इस्ट एंसीडी अपने बुलोजर जेसीवी के द्वारा पहुंच जाती है और बगर कोई कारवाई के नोटिस के उन लोग के मकान तोड़ दिये जाते हैं और बहुती बर्वता पूर वहां पर जो परिवार हैं और जो उनके वहां रहने के जो साक्षा हैं जो सबूत हैं पातियों लगबद 1982 से पहले तक के भी सबूत वहाँ इन लोग के पास हैं लेकिन अफसोस दोनों ही सरकारें चाहे केंद्री की सरकार हो या दिल्ली की सरकार हो जो आम आदमी की सरकार कहा करती थी अपने आपको आज इनके दुख दर्द को समझने के लिए सरकार तैयार नहीं मुझे याद आजाता है क्योंकि कुछी महिनों पहले दिल्ली विधान सबा का चुनाव समाप्त हुआ था और दोनों ही पार्टी के नेताओं ने और दोनों ही पार्टीयों के मैनिफेस्टों में इस बात को पड़े दावे के साथ कहा गया था कि दिल्ली के अंदर किसी का मकान न तोड़ा जाएगा ना कोई यदि इस तरह का स्लम है कोई क्लस्टर है उसको दिल्ली से उजाड़ा जाएगा लेकिन जब इस तरह की घटनाएं देखते हैं तो इनकी करनी और कथनी साथ तो पर दिल्ली वासी देखने का काम ने दोनों ही पार्टीयां इन गरीब लोगों से लगातार ये खिलवार करती आ रही है इसका जीता जागता उधारन ये इस लक्ष्मी मार्कीट का क्लस्टर ह जिसमें लगबग साथ परिवारों को अज सटक पे लाके खड़ा कर दिया इस संकर्मन के स्मा काल के दौरान जहां पर सरकारे कहते हैं कि अपने घर में रहिए बाहर मत निकलिए वहां पर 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 उनके सपना पर उनकी जो आस्यार है उनकी दोस्त कर दिया जाता है मैं माफी चाहता हूं यदि कोट का आदेश है तो हम उस कोट का आदेश का सम्मान करते हैं और देश का हर नागरिक कोट का आदेश का सम्मान करता है लेकिन जितनी जानकारी मुझे है क्योंकि मैं दो वार पार सद्रा अमेले राज दिली परदेश कॉंग्रेस का अध्यक्ष भी हूँ इस सनाते ही मेरी नेतिक जिम्मेवारी बन जाती है कि कॉंग्रेस के दोवारा जो किये गए पूर में जो कारे थे जो नीने थे साइद इन सरकारों को मालूम नहीं है यही कारण है कि जब कॉंग्रेस की सरकार थी याद हो का साथी हो 2006 के अंदर इसी दिल्ली के अंदर कॉंग्रेस ने एक स्पेशल प्रोविजन किया था यानि कि दिल्ली लॉयक्ट जो दोवार छे का है उसमें डेवलेशन इवरु देख हम अध्यादेश लेकर क्या आयते जिसको मंजूरी एक एक 2006 को भारत की सरकार जब कॉंग्रेस की सरकार केंदर में थी और दिल्ली में कॉंग्रेस की सरकार थी तब यह अध्यादेश के द्वारा इस दिल्ली के लोगों को राहत दी थी दिल्ली के मकानों पे जो सीलिंग और तोड़ फोड़ की तलवार थी उससे बचाने का काम कॉंग्रेस ने दिया था और जिसके अधार पर आज तक भी यह काम जारी है यista क कानून का साहरा ले जाता है तो वही कानून जो कॉंग्रेस की देन है उसी का अधार बना के लोग को रहात दी जाती है लेकिन इस case में आखिर क्यों ऐसा फैसला नहीं लिया गया यदि court में इस तरह का कोई मुकदमा था कोई इस तरह की ब degradation थी तो ये सवाल बनता है सरकारों से क्या सरकार इन गरीबों की बाथ नहीं रख सकती थी, क्या इन गरीबों का पक्ष नहीं रख सकती थी आज वहाँ से भाजपा के इलेक्टिड MLA है भाजपा के निगम पार्षद है भाजपा सासित वहाँ निगम में उनकी सरकार है केंद्र में उनकी सरकार है सांसद भाजपा का है लेटनेंट गवर्नर साहब हो मिनिस्ट्री के अंतरगत उनके प्रतिनिदी यहाँ पर हैं बावजुद ऐसा हो जाता है दूसरी तरफ आम आदमी का नाम लेके छमा चाहता हूं जिन परिवारों को उन्होंने इमोसिनल मैं फिर दोराता हूं इमोसिनल तरीके से लोगों का प् इन गरीबों की बात नहीं सुनते हैं गरीबों का प्रक्ष नहीं सुनते हैं वो यह नहीं बताते हैं कि आपकी सरकार सो क्यों रहीती हैं इनके साथ अन्याय हो रहा था इतनी बड़ी तादाद में आम आदमी के विधायकों को चुनकत दिली में बहजा था उमीदों के साथ भेजा था और यहां जो गरीब बस्ती है साथियों उनके साथ जो वेवार हुआ मैं समझता हूँ ये मानवता के साथ एक तरह से बहुत बड़ा खिलवारी दोनों सरकारों ने किया हैं इस संकर्वन में इस महामारी के दौर में बच्चे आज फुटपात पे सोते हैं खाना न स्वालेशन और सीलिंग के रोखने के लिए 31 दिसंबर 2020 तक रोख लगा दी गई था बावजूद इस पर एक्शन हो जाता है इस संबंद में सरकार अभी तक कुछ भी बयान देने के लिए तियार नहीं कि ऐसा क्यों इन गरीबों के साथ हो गया जहां तक सवाल है जुग्गी कैंप और क्लस्टरों को लेकर के तो मैं आपको और बताना चाहता हूं कि मास्टर प्लान 2021 तक सरकार का ये दाइत्व है कि जुग्गी में रहने वाले लोग यदि वहां से सिफ्ट किये जाएंगे तो उनका पनर्वास करने की जिम्मेवारी भी सरकारों किये और इसका जीता जाकता उधार मैं देना चाहता हूं मेरे विधान सवाचेत वर्तमान में जहां से उपमुख्यम्त्री जी है एनेच 24 नेशनल हाईवे का अभी चोड़ाई का काम हुआ है जिसके तहत नहरु कैम्प का कुछ हिस्सा उस सरक में आ रहा था और वहां से उस कैम्प को हटाया गया तो उनका पुनर्वास दौरका में किया गया उनको प्लाग दिये गए हैं पुनर्वास निती के तहट दूसरा समस्पूर के अंदर कुछ हिस्सा समस्पूर गाव का लिया तो वहां पे भी कुछ मौज़ा दिया गया वैसे समस्पूर का लेफ्ट पॉर्शन चुकि मैं खुद विधायक रहा हूँ इसलिए मुझे जानकारी है वहां के लोग को भी उनकी इमारतों का प्रवास का पैसा दिया गया तो सवाल यह है कि दोरी निति कैसी सरकारी इस तरह कर रहा है कि एक तरफ उसी पॉलिसी के तहत उनको मौज़ा दिया जाता है दूसरी तफर तरफ यह इस प्लक्ष्ट्री मार्कीट के इस परिवारों को बिल्कुल अर्थों की तरह स्विवीर पर छोड़ दिया जाता है को अगरेस पार्ट्स की गुर्ण इंडर्ति सो में इस दो सकारों को यह याद दिलाते हुए जहां पे इस महमारी में इस संकर्मन के बिमारी को लेकर के पूरा विस्व जूज रहा है वही पे दिल्ली दूसरे और तीसरे इस्थन पर इस संकर्मित लोगों को लेकर के बहुत चिंती थे और ऐसी परिस्थितियों में इस तरह का एक्षन मुझे लगता है इन सरकारों का आम जनता या आम पब्लिक से कोई सरोकार नहीं है यह इस बातसे सिद हो जाता है लगातार केजरिवाल जी का यह कहना कि संकर्मन से जीना सीखिए आपकी अपनी जिम्मेवारी है आपको खुद बचना पड़ेगा एक बार यह फिर से दो जाता है यानि कि केजरिवाल जी को अब तक जो बाते गरीबों के लिए वो कहते थे लेकिन जब मौका मिला कुछ करने का पूरी तरह से केजरिवाल साथ विफलू है चाहे संकर्मन की रोगठाम को ले करके हो या गरीबों के साथ इस दुख दर्द के समय खड़े होने की बात हो कि सरकार रहते हुए सायदी को ऐसी घटना रही होगी जहां आपदा के समय लोग की मदद ना की गई है यमना के अंदर आया हुआ हर वर्स पानी का बढ़ता हुआ जलसतर हो वहां किसानों की मदद की बात रही हो तो कॉंग्रस में मदद की यह पहली मरतबवा हुआ है कि द इन गरीबों की मदद कर सकती है लेकिन इन गरीबों की मदद की मंसा सरकार की साथ नहीं दिखती है यह हमारा आरोप है इसलिए हम इस सरकार से मांग करते हैं यदि कानून ने कोई आदेश दिया है मानने एक कोड ने कोई आदेश दिया है तो सरकार की जिम्मेवारी बनती ह कि गरीबों की रक्षा की जाए यदि इनकी पैर्वी करनी में कोई चूक हुई है तो मैं समस्ता हूं सरकार उन पुराने कानूनों को आधार बनाते हुए इन गरीब करते हुए इनको मकान या जो फ्लैट की विवस्ता है वो इनको बहया कराई जाए यह कॉग्रेस पार्टी दोनों ही सरकारों से मान करती है दिल्ली के महामहिम उप्राजेपाल साथ दिल्ली के मुख्यमंत्री से कि इनको भी उसी द्रिश्ट्री से देखा जाना चाहिए बलकि कि ये लोग पिछले 40 साल से लगबार 40 साल से वहां रहते हैं और कानू उनने तो 2007 क्या 2015 तक के ऐसी तोड़र सीलिंग पर रोक लगाई हुई है यदि कहीं कोई पैंक्रेस्मेंट के तहत यदि सरकार मानती है कि वहाँ स्लम बन गया है या कोई अमात्राइज कॉलिनी बन में इनका पुनरवासो और परधानमत्री आवास योजना के तहट जो भी पुनरवास की जो योजना है उसका लाब इन 60 परिवारों को तुरंत मिलना चाहिए स्यासी तफदीर योटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान पर किलिक करें ताके आपको सबसे पहले खबरे मिलती रहें